सर्दियों में अक्सर ऐसा होता है कि जो हमारी स्किन होती है, का चाहे हम कोई भी मॉइस्चराइज़र या कोई भी महंगे से महंगी क्रीम लगा लें, हमारी जो स्किन है वो खिंची खिंची सी रहती है ज़्यादातर। दिन भर में कई बार ऐसा होता है कि हमें मॉइस्चराइज़र या फिर क्रीम लगाने की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम होती है, स्पेशली क्या होता है रात में हम कोई भी Night Cream लगा लें और लगाने के बाद हम सोते हैं तो सुबह उठने के बाद जो हमारी स्किन होती है वो खिंची खिंची सी लगने लगती है। ऐसे लगता है कि 12 घंटे वो चलता नहीं है क्योंकि कोई भी क्रीम। तो आज ये जो मैं क्रीम बताने वाली हूँ ये आपको अंडर आई पे भी आप लगा सकते हैं, यानी कि अगर आपको Dark Circles की प्रॉब्लम है आप उस पर यूज़ कर सकते हैं। आप इसको as a night cream use कर सकते हैं, एज अ मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं। तो ये मल्टीपल यूज़ की क्रीम जो है आपको बहुत ही आसानी से दो मिनट में बन जाएगी और जो भी चीज़ से बनने वाली है वो बहुत ही सस्ते में अवेलेबल है, आपके पास मोस्टली होगा ही होगा। और इसको आप अपने हाथ पे भी लगा सकते हैं, हैंड क्रीम की जगह कहीं पे भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और यकीन मानिए कि ये 24 घंटे से ज़्यादा आपकी स्किन को एक तो मॉइस्चराइज़ करके रखेगा, ऊपर से आपकी जो स्किन को एक टोन से ज़्यादा ये ब्राइट करने में भी मदद करेगा। तो दोस्तों welcome है आपका इस वीडियो में और welcome है आपका आपके अपने चैनल पे। और उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी videos अच्छी लगती हैं। अगर videos पसंद आती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाया कीजिए दोस्तों, मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। तो इसमें हमने ऐड किया है एक चम्मच एलोवेरा जेल। आपको जितनी क्वांटिटी में बनाना है आप उतनी क्वांटिटी में बना के रख सकते हैं। और एक चम्मच अगर आपने एलोवेरा जेल ऐड किया है तो उसमें आधा चम्मच आपको मिला लेना है ग्लिसरीन की। इसको मैं बना रही हूँ केवल आपको जो है रेमेडी बताने के लिए, मैं हमेशा बना के इसको लगाती हूँ। लेकिन याद रहे कि इसको आपको ज़्यादा अभी क्योंकि ठंडियाँ हैं तो लगभग पंद्रह दिन के लिए आप बना के इसको स्टोर कर सकते हैं, बीस दिन के लिए। तो ज़्यादातर इसको हम ठंडियों में ही अप्लाई करते हैं, अगर आप चाहें तो गर्मियों में भी अप्लाई कर सकते हैं एज अ Night Cream. तो आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे से ये मॉइस्चराइज करके रखता है आपकी स्किन को। तो हमने सिर्फ दो ही इंग्रेडिएंट से इसको बनाया है, एक तो है एलोवेरा जेल और दूसरी है ग्लिसरीन। कहीं पे भी आपको मिल जाएगा ये दोनों चीज़। और उसके बाद आपको बहुत अच्छे तरीके से इसको मसाज करना है। रात में सोने से पहले आप अच्छे से फेस को वॉश कर लें और उसके बाद कुछ कुछ इस तरीके से अपने चेहरे पे अच्छे से इसको लगाएं और एक अच्छा सा मसाज दें आप अपने चेहरे पे। आप इसको सात दिन लगा के देखिएगा, अगर आपकी स्किन पे डिफरेंस ना नज़र आए, आपको ग्लो ना नज़र आए, तो आप आके मेरी वीडियो को डिसलाइक कर सकते हैं। ये मेरी गारंटी है दोस्तों। और ऐसी चीज़ें हैं, ये दोनों ऐसी चीज़ें हैं जो आप दोनों को, आप कोई कैसे भी स्किन वाले हैं, आपको दोनों चीज़ें सूट करने वाली हैं। कुछ लोगों को ऐसा होता है कि ग्लिसरीन नहीं सूट करता है, कुछ लोग ऐसा बोलते हैं, लेकिन अगर आप ग्लिसरीन आगे इसकी जगह पे आप चाहें तो ऑलिव ऑयल का यूज़ कर सकते हैं ग्लिसरीन की जगह पे। और इस तरीके से आप Dark Circles के लिए अंडर आई पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं और अपने हाथों पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छे से इसका मसाज दीजिए, यकीन मानिए कि आपके चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो आएगा।
दोस्तों, अगर कोई किसी भी तरह की आप वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल के नीचे कमेंट कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much, love you all, bye.